Friends, welcome to GK study. तो HPSSC के एक और Paper में गड़बड़ी पाई गई है। अभी तक आपने ये अपडेट सुन ली होगी, पढ़ ली होगी अगर आप न्यूज़ वगैरह को फॉलो करते हो तो। जिन्होंने नहीं सुनी है आज हम आपको बता देंगे। देखिए, HPSSC के तकरीबन हर एक एग्जाम में जो है वो गड़बड़ी पाई जा रही है और धीरे धीरे जो है वो विजिलेंस इसकी परतें खोल रहा है। हर एक दिन थोड़े दिन का गैप होता है, हफ्ते दो हफ्ते का, उससे बाद आपको एक और न्यूज मिल जाती है कि भाई आपका जो Paper था वो कैंसर, यहां पर जो है वो गड़बड़ी उसमें हुई थी और उसको बाद में डिसीजन लिया जाता है कि इसके ऊपर जो है वो क्या किया जाएगा। अच्छा देखिए, जेओए का जो फॉर्मेट शुरू हुआ था वो हुआ था आपका 817 से ज्यादातर, जिसमें बहुत सारे बच्चों ने अप्लाई किया था। ये Paper अभी तक पेंडिंग में चला हुआ है। इसके बाद फिर आपका जो था वो एक और जेओए का 965 वाला एग्जाम जो है वो रद्द हुआ था। अब बारी आती है 939 की। ठीक है, बहुत सारे कैंडिडेट ने इसके लिए तैयारी की थी, इसका एग्जाम दिया था, बट अब जो है वो इसमें भी गड़बड़ी जो है वो पाई गई है और इसके ऊपर भी बहुत सारे जो है वो एलिगेशंस लगे हैं कि बहुत सारी चीजें जो है वो इसमें हुई है। पूरी कंप्लीट मैं आपको इंफॉर्मेशन दे देता हूं। देखिए, Himachal Pradesh कर्मचारी चयन आयोग ने में जूनियर ऑफिस असिस्टेंट JOA IT भर्ती Paper LEAK की जांच में एक और खुलासा हुआ है। आयोग की ओर से JOA IT पोस्ट कोड 939 के तहत ली गई परीक्षा में ओएमआर शीट से छेड़खानी कर अभ्यर्थियों को पास करवाया गया है। ये विजिलेंस ने यहां पर जांच में अपने बताया है। देखिए, JOA IT का Paper जो रहा है ना वो एक एक तरीके से मैं बोलूं तो कैंडिडेट्स के लिए जो है वो मनहूस Paper रहा है। जिन्होंने भी भरा अभी तक ना तो कुछ भी नहीं हुआ है, सारे Paper जो है वो लीक होते आए हैं। ठीक है, और अब इसमें जो है वो नौ सौ उनतालीस का जो Paper हुआ था इसमें ओएमआर, जबकि ओ ये बोला जाता है कि ओएमआर से जो है वो गड़बड़ी नहीं की जा सकती, कुछ नहीं हो सकता अगर आप किसी और से पूछोगे, बट यहां पर क्या किया गया है कि ओएमआर से ही छेड़खानी करके अभ्यर्थियों को पास करा दिया गया है। और इस संबंध में विजिलेंस ने हमीरपुर थाना में चार लोगों के खिलाफ जो है वो मामला दर्ज किया है। इसमें दो अभ्यर्थी हैं और दो आयोग के कर्मचारी हैं, मतलब आयोग के पूरे जो स्टाफ था ना वो भी इसमें मिला हुआ है। ठीक है, ऑब्वियसली बात है बिना स्टाफ के कोई एग्जाम जो है वो इस तरीके से लीक नहीं हो सकता। तो बाकी जो दो अभ्यर्थी थे वो भी यहां पर शामिल हैं। ठीक है, कि भाई जिन जो पास हुए होंगे और दो कर्मचारी जिन्होंने ये छेड़खानी करी थी वो भी यहां पर जो है वो अब उनके खिलाफ जो है वो इसमें FIR दर्ज कर दी गई है। तो आयोग ने दो अभ्यर्थियों की ओएमआर सीट पर सही के निशान लगाए गए हैं। ठीक है, अभी तक विजिलेंस ने आरोपियों के नामों की जानकारी नहीं दी है। और Himachal Pradesh कर्मचारी चयन आयोग में JOA IT Paper LEAK के मामले में अब तक तेरह लोगों के खिलाफ मामला दर्ज जो है वो हो चुका है। ठीक है, ये शायद से न्यूज वाले ये लिखना चाहते होंगे कि शीट पर शाही के निशान लगाए। तो घुमा फिरा के बात इतनी है कि भाई इसमें जो है वो इससे पहले आपको पता होगा कि ड्राइंग मास्टर का Paper LEAK हुआ था। ठीक है, उमा आजाद से ये पूरे कंट्रोवर्सी शुरू हुई थी और उसके फिर दो बेटों और उसकी पड़ोसन जो यहाँ पर जिसने ड्राइंग मास्टर का Paper लिया था फिर वो यहाँ पर इंक्लूड हुई थी क्योंकि वो भी टॉपर थी। और इसके साथ साथ अब नौ उनतालीस में भी जो है वो आपका ये इंक्लूड हो चुका है कि भाई इसका Paper भी, और ऑब्वियसली बात है जब छेड़खानी हुई है तो बाकी फर्दर भी जो है वो कुछ ना कुछ इसमें गड़बड़ घोटाला हुआ होगा। तो भाई धीरे धीरे हो सकता है कि आपको आगे चलकर और कुछ भी सुनने में आए और पोस्टों के बारे में, तो अभी वेट करते रहिए कि क्या होगा। बाकी एक चीज मैं आपको और बोल दूं, बहुत सारे बच्चे ये बोल रहे होंगे कि भाई अब हमारा तैयारी करने का मन नहीं है या फिर हम नहीं पढ़ना चाहते या फिर क्या फायदा पढ़ के। तो देखिए ये डिसीजन टोटली आपके ऊपर है। अगर आपको तैयारी करनी है, अगर आप सोच रहे हो कि आने वाली पोस्टों की हम तैयारी करें, तो आप अभी से तैयारी रखिए, ठीक है, ताकि आपकी आपको बाद में ये ढूंढना ना पड़े कि कितनी मेरिट जो है वो कौन से एग्जाम की चाहिए। वैसे तो देखिए जब Paper LEAK होता है तो हाई मेरिट जाती है, फिर तो आपका कोई फायदा नहीं है पढ़ने का। तो अभी डिसीजन ले लीजिए, या तो हट जाइए या फिर कंटिन्यू कीजिए, वो सब कुछ आपके ऊपर है। तो ये छोटी सी अपडेट थी बट बहुत बड़ी थी, आई होप आपको समझ आई होगी। आगे इसको शेयर कर दीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बहुत जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ।